तो वेलकम गाइज आप देख रहें वियकल्स 2.0 तो गाइज देखो अभी की टाइम पे निंजा इस्टो आर को को नहीं जान दा जुकि दुनिया में सबसे जादा रियर और सबसे जादा फरस्ट बाइक है यार इस दुनिया में कुछ ऐसे बिवाइक से जिकी णिंजा इस्टो आर से भी जादा ठिरी ये रहें एक्सेहँ आजा वाओ करते हैं अरे हाँ मेरवाई नमर फोर पे रखा है हमने डुकाटे की सुपर लेजरा वी फोर को ये डुकाटे की टॉप मोडल बाइक है और सबसे जाधार येर भी की पूरे ब्रामंड में इस बाइक इसे 500 यूनिट से अवेलेबल है और हर एक यूनिट की किमत करीब 1.40 लाग अब यार यही से वीडियो चोड़ के मत भाग जाना क्योंकि यार पिच्छर अभी भी बाकी है तर नमर थ्री पे रखा है हमने डॉच टॉम होग अब जिन जिन लोगों को ये लगता है ना कि कावसा की निजा इस्टो आर दुनिया की सबसे जाधा तेज़ बाइक है तो पूरे वल्ड में इस बैक के सिर्फ आट-ची उनिट्स अवलेबल है तो हर एक उनिट की केमत रखी गए एकरी चार करोण नमर टू वाली बाइक को आप वन एन ओनली पीस भी बोल सकते हैं क्योंकि यार पूरे ब्रहमन में ये सिर्फ एक ही बाइक है जो की बनी है हीरे और सोने से अरे इसकी तारिफ करते करते तो मैं भूली गया कि इसका नाम क्या है इस वाली बाइक का नाम है Harley Davidson Blue Edition इस वाइक को दो कंपनी के कॉलबरेशन से बना गया है एक है Harley Davidson और दूसरी वाले है बुचलर जो के एक जुवलर कंपनी है और यही तो रिजन है कि इस वाइक मे लगा गया हर एक नट बोल्ट भी सोने का है तो जा तक बात रही प्राइज की तो पूरी दुनिया में यह बस एक ही बाइक है और इसकी प्राइज रखी गई करीं 12 करों मित्रों फाइनली नंबर वण पर है नीमन मारकस लिमिटेड एडिशन फाइटर यही दुनिया की सब को बात दाओ इस बैक में लगा गया है एक आजा नो सो सासर सिसी का वी ट्वीन इंजिन जो कि आरम से 300 कलमेडस पर और कि टॉस्पिड को भी टच कर सकता है और पूरी दुनिया में इस बैक इसी 45 यूनिट से एवलेबल है यार यह थी दुनिया की कुछ सबसे ज्यादा एक